उत्तर भारत का सबसे अधिक लोकप्रिय गोंदा रंगनाथ जी का मेला वृंदावन के रंगनाथ मंदिर में आयोजित किया गया। इस अवसर पर भगवान रंगनाथ को चंदन के रथ में विराजमान कर शोभा यात्रा निकाली, जिसमें लाखों श्रद्धालुओं ने रथ खींचकर पुण्य कमाया। मेले में मुख्य आकर्षण का केंद्र चंदन की लकड़ियों से बना सैकड़ों वर्ष पुराना रथ रहा। रथ की ऊंचाई छप्पन फीट है, जो कि वर्ष में सिर्फ एक ही बार निकाला जाता है। इस रथ पर विराजमान होकर भगवान रंगनाथ लाखों श्रद्धालुओं को दिव्य प्रदर्शन देते हुए वृंदावन की कुंज गलियों में शोभा यात्रा निकाली है। मामला जनपद एटा के ब्लॉक स्कीट का है, जहां पे बीते दिन कोऑपरेटिव बैंक सोसाइटी के नामांकन के दौरान भाजपा के नेता से झगड़ा हो गया था। तो वहीं महिला प्रत्याशी उमेश कुमारी का रातों रात मतदाता सूची से नाम गायब हो गया। जी हां, आपको बता दें कि ऐसा ही एक मामला जनपद एटा ब्लॉक सकीट में कोऑपरेटिव बैंक सोसाइटी के चुनाव में प्रत्याशी राजवीर सिंह ने नामांकन पत्र दाखिल किया था, जिसमें एडीएम प्रशासन आलोक कुमार ने नामांकन पत्र में किए दस्तावेजों की जांच कर कागजात सही होने की पुष्टि की और नामांकन पत्रों की वैध सूची जारी कर दी। जब शाम को एक बार फिर से वैध नामांकन पत्र दाखिल सूची जारी हुई तो उसमें प्रत्याशी राजवीर सिंह नाम सूची से काट दिया गया था।